Kerala के वायनाड जिले में भूस्खलन के कारण जान माल का बड़ा नुकसान होने की आशंका है। meppadi के पास अलग अलग पहाड़ी इलाकों में मंगलवार तड़के भूस्खलन के बाद दो बच्चों समेत पांच ने अपनी जान गंवा दी, जबकि सैकड़ों लोग फंसे हुए हैं। केरल राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने बताया कि प्रभावित इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए कई दलों को भेजा गया है। प्रभावित क्षेत्रों के स्थानीय लोगों का कहना है कि बड़ी संख्या में लोगों के फंसे होने की आशंका जताई जा रही है। भारी वर्षा के कारण बचाव कार्य में बाधा आ रही है। जिला अधिकारियों ने बताया कि भूस्खलन प्रभावित परिवारों को उनके रिश्तेदारों के घरों तक पहुंचाया जा रहा है। वायनाड के स्थानीय अधिकारियों ने एक बच्चे की मौत होने की पुष्टि की। वायनाड जिला अधिकारियों के अनुसार थोड़े नाथ गांव में रहने वाले नेपाली परिवार के एक वर्षीय बच्चे और चूरलमाला कस्बे में एक बच्चे समेत कुल पांच लोगों ने अपनी जान गंवा दी। भूस्खलन का दायरा देखते हुए मृतकों की आंकड़ा बढ़ते ही आशंका है। मुख्यमंत्री कार्यालय से जारी बयान के मुताबिक राज्य के मंत्री बचाव गतिविधियों का नेतृत्व करने के लिए वायनाड जिले में पहुंचेंगे। जिले के अधिकारियों ने बताया कि मुंडकई, चूरमाला, अट्टमाला और नूड़पच्छा गांव भूस्खलन से प्रभावित हुए हैं। कई इलाकों का जिला मुख्यालय से संपर्क कट गया है। राज्य में यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट विधायक टी सिद्दीकी ने सोशल मीडिया पर जारी एक वीडियो संदेश दिया है। वायनाड जिला अधिकारी मुंडकई इलाके से लोगों को हवाई मार्ग से निकालने की योजना बना रहे हैं। फिलहाल भूस्खलन में लापता और मृत लोगों के बारे में पूरी जानकारी नहीं जुटाई गई है। एन डी आर एफ के जवान उन जगहों पर पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं जिनका संपर्क कट गया है। स्वास्थ्य विभाग के राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने एक नियंत्रण कक्ष खोला है और आपातकालीन फोन नंबर जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा वायुसेना के दो हेलीकॉप्टर एम आई सेवनटीन और एक एल एच एल सुबह साढ़े सात बजे सुलूर से उड़ान भरेंगे। भारतीय सेना ने बताया कि केरल के वायनाड में meppadi में भूस्खलन हुआ है। सैकड़ों लोगों के फंसे होने की आशंका जताई जा रही है। नागरिक प्रशासन का सहायता करने के लिए आज सुबह सेना से अनुरोध किया गया। जवाब में सेना ने चार कॉलम जुटाए हैं, जिनमें दो column X one twenty two infantry battalion और दो पूर्व डी एस सी सेंटर कन्नूर शामिल हैं। बचाव अभियान के लिए अब तक तैनात सेना की कुल संख्या चिकित्सा कर्मियों सहित लगभग दो सौ पच्चीस बताई जा रही है।
वायनाड में हुए भूस्खलन पर केरल के मंत्री एम बी राजेश ने कहा, अब तक पैंतालीस लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। विभिन्न एजेंसियों द्वारा युद्ध स्तर पर बचाव अभियान चलाया जा रहा है। हमने सेना से मदद मांगी है जो जल्द ही प्रभावित इलाकों में पहुंच जाएगी। मुख्यमंत्री इस अभियान पर बारीकी से नजर रखे हैं। उन्होंने मंत्रियों की एक टीम वायनाड भेजी है। ढाई सौ लोगों को बचाया गया है और उन्हें अस्थायी आश्रम शिविरों में भेजा जा चुका है। बचाव अभियान के लिए सरकार द्वारा हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। केरल के मंत्री ए के शिंद्रेन ने बताया कि मृतकों की संख्या बढ़कर चौवन हो गई है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन से बात की और वायनाड में स्थिति का जायजा लिया। गृह मंत्री ने केंद्र सरकार की ओर से हर संभव मदद का आश्वासन दिया। ऐसी अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.